Uh, hello friends, welcome to my YouTube channel Center for Non-Surgical Treatment. I am Dr.Pradeep Muley, intervention radiologist from New Delhi, India. Today my topic is that the hemoptysis. Hemoptysis is the blood coming in coughing. And what are the causes? क्या क्या इसके कारण होते हैं hemoptysis के? इंडिया में सबसे ज़्यादा कॉमन कॉज होता है tuberculosis, जिसको टीबी भी बोलते हैं। Tuberculosis, then bronchiectasis, then fungal infection, sometime cancer जो होता है, लंग्स के कैंसर होते हैं, उसके कारण से भी हेमोप्टेसिस हो सकता है। और ये जो हेमोप्टेसिस होता है इसको डायग्नोस कैसे करा जाता है? इसको डायग्नोसिस करने के लिए सबसे पहले तो ये पता होना चाहिए हमको कि ये ब्लड स्पुटम में आ रहा है कि नहीं आ रहा है। और दूसरा जो टेस्ट होता है एक्सरे चेस्ट होता है, और उसके बाद में हम इसको CT scan भी कर सकते हैं। ये CT scan से हमको एक लोकलाइजेशन मालूम पड़ जाता है कि लंग्स में कौन सा एरिया इन्वॉल्व है। और उसके बाद में हमको करना चाहिए bronchoscopy करना चाहिए। Bronchoscopy जो होता है वो जो पल्मोनोलॉजिस्ट होते हैं वो bronchoscopy करते हैं। Bronchoscopy से आपको एक लोकेशन मालूम पड़ जाएगा कि राइट साइड से ब्लड आ रहा है, राइट लंग से आ रहा है कि लेफ्ट लंग से आ रहा है। और इसको, इसका ट्रीटमेंट क्या होता है? इसका ट्रीटमेंट होता है, तीन तरीके के ट्रीटमेंट होते हैं। एक तो होता है मेडिकल मैनेजमेंट होता है। 90% जो लोग होते हैं वो मेडिकल मैनेजमेंट से जो मेडिकेशन होती है उससे इनका ये जो हेमोप्टेसिस होता है ठीक हो जाता है। यदि उससे ठीक नहीं होता, यदि क्वांटिटी थोड़ी और ज़्यादा आ रही है तो bronchoscopy से भी इसको ठीक कर सकते हैं। Bronchoscopy के दौरान एक इंजेक्शन होता है, वो इंजेक्शन देते हैं तो उससे 80% लोगों के जो हेमोप्टेसिस होता है वो बंद हो जाता है। यदि मान लो थोड़ा ज़्यादा और ज़्यादा यदि हेमोप्टेसिस है, क्वांटिटी उसकी ज़्यादा आ रही, मान लो एक कप आ रहा है, 50 एम एल आ रहा है, 60 एम एल आ रहा है, तो फिर एक bronchialarteryembolization भी होता है। ये जो नॉन सर्जिकल ट्रीटमेंट होता है। bronchialarteryembolization जो होता है वो उसकी टेक्निक आप देखोगे तो जैसे नॉर्मल एक एंजियोग्राफी होता है उस तरीके से होता है, और ये लोकल एनेस्थेसिया में होता है। इसमें कोई बहुत ज़्यादा दिन एडमिट होने की ज़रूरत नहीं होती, just 24 hour hospitalisation is more than enough. और इसको हम लोग जब एंजियोग्राफी करते हैं तो जितनी जो आर्टरीज होती है, जहाँ जहाँ से ब्लड आ सकता है, वो सारी आर्टरी को चेक करना होता है, जिसमें एक तो ब्रोंकल आर्टरी होती है, फिर इंटरकॉस्टल आर्टरी होती है जो रिब्स के साथ साथ में चलती है, वो दोनों साइड में, राइट साइड में, लेफ्ट साइड में, दोनों साइड से हमको देखनी होती है। फिर एक और आर्टरी होती है जिसको बोलते हैं इंटरनल मेमोरी आर्टरी बोलते हैं, वो उस आर्टरी में भी कैथेटर को ले जाके देखना चाहिए कि कहाँ कहाँ से ब्लीड हो रहा है। जितनी जगह से जो ब्लीड हो रहा है, मान लो एक, एक आर्टरी से हो रहा है, दो आर्टरी से, तीन आर्टरी से हो रहा है, तो इसमें कुछ मेडिसिन आती है जिसको बोलते हैं एम्बोलिक मटेरियल्स बोलते हैं। ये एम्बोलिक मटेरियल बंद करके उसको ट्रीट करते हैं। ये प्रोसीजर देखा जाए तो करने में कोई बहुत ज़्यादा टाइम लगता नहीं है, 30-40 मिनट में हो जाता है, और इसमें बेड रेस्ट करने की ज़रूरत नहीं होती है। यदि मान लो कभी किसी को कैंसर है और या तो फंगल इन्फेक्शन है, तो ऐसे जो पेशेंट होते हैं इनको सर्जरी की भी ज़रूरत पड़ सकती है। ये जो चेस्ट सर्जन होते हैं ये they, they can do the chest surgery also. Thank you very much. और यदि इसका डिटेल इन्फॉर्मेशन चाहिए आपको तो मेरी आप वेबसाइट में जा सकते हैं। वेबसाइट का नाम है W W W dot Indian intervention radiology dot com, और या तो आप मेरे को मोबाइल पे कॉल भी कर सकते हैं, व्हाट्सएप भी कर सकते हैं, nine eight one zero four nine two double seven eight. Thank you very much. Today.